पूर्वी राजस्थान में मीणा जाति के कद्दावर नेता डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा इन दिनों बेचैन हैं। मीणा राजस्थान सरकार में कृषि मंत्री हैं, लेकिन अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले बैठे हैं। किरोड़ी ने एक महीने में चार अलग अलग पत्रों के ज़रिए अपनी ही सरकार को सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया। ताज़ा पत्र उन्होंने पीएम मोदी को लिखा है और मीणा के इस रवैये के बाद सवाल यह है कि क्या केवल भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाना ही मकसद है या इन चिट्ठियों के सियासी मायने भी हैं? गर्मी के मौसम में राजस्थान में तपिश अपने परवान पर है, लेकिन लोकसभा चुनाव के परिणामों से पहले राजस्थान में अब सियासी पारा भी चढ़ने लगा है। खासतौर पर भाजपा के मंत्री किरोड़ी लाल मीणा के एक के बाद एक चार पत्रों ने सियासी तूफ़ान मचा दिया है। पहले तीन पत्र मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के नाम लिखने वाले किरोड़ी लाल मीणा ने अब चौथा पत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम का भेजा है। इस पत्र में किरोड़ी लाल ने अपनी ही सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए राजस्थान के बहुचर्चित एकल पट्टा प्रकरण में दोषी नेताओं और अधिकारियों के खिलाफ एक्शन लेने की मांग की है। असल में एकल पट्टा प्रकरण का मामला 2011 का है, जब जयपुर विकास प्राधिकरण ने गणपति कंस्ट्रक्शन के प्रोपराइटर शैलेंद्र गर्ग के नाम से एकल पट्टा जारी किया था। 2013 में इसकी शिकायत एसीबी से हुई। शिकायत के आधार पर शैलेंद्र गर्ग तत्कालीन एसीएस जीएस संधू, डिप्टी सचिव निष्काम दिवाकर, जोन उपायुक्त ओंकारमल सैनी की गिरफ्तारी हुई थी। एसीबी कोर्ट में इनके खिलाफ चालान पेश हुआ था। विवाद बढ़ने पर जेडीए ने 25 मई 2013 को एकल पट्टा निरस्त कर दिया था। दरअसल किरोड़ी लाल मीणा को आपत्ति इसी बात पर थी कि राजस्थान में भाजपा की सरकार बनने के बाद भी इस मामले में कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, बल्कि आरोपियों को बचाने की कोशिश की जा रही है। ये पहली बार नहीं है कि किरोड़ी लाल मीणा ने राजस्थान सरकार को घेरे में लिया।